तो आपके बाल पहले से कहीं ज्यादा लंबे हो जाएंगे बालों कर जहन्ना रुख जाएगा बालों में अगर डांडर्फ की प्रॉब्लम है या आपके बाल बहुत ज्यादा रफ हो चुके हैं तो वो शाइनी हो जाएंगे इन फैक्ट इतना ही नहीं जो बाल आपके सफेध हो गए हैं या फ्यूचर में अगर आप जहाते हैं कि आपके प्रिमिचॉर बाल जैनी जो आपके बाल है वो सफेध ना हो तो वो भी काले होने स्टार्ट हो जाएंगे इतना एफेक्टिव तरीका है ये प्लीज इसको ट्वाई करें और उसके बात आपके बालों में जो उसका रिजल्ट आएका मुसे शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलेगा और आपका एक्स्पीरियंस ना बहुत लों की जिंदिगी को चेंज कर सकता है तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ जान लेते हैं इस रेमेडी को बनाने के लिए कि इन चीजों की जुरुत है और कैसे अपने बालों में एप्लाई करना है मैं पूरा प्रोसेस आपको करके दिखाऊंगी ध्यान से देखेगा और same as it is ही follow करिएगा चलिए इस magical oil को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है मेथी धाना मेथी धाने में भरपूर मातरा में vitamin C, potassium पाया जाता है और nicotine acid पाया जाता है जहां से अगर आपके बाल जढ़ते भी जा रहे हैं तो आपके बाल उसमें टूटेंगे नहीं बलकि आपके सर पर बरकरार रहेंगे इसके लिए सबसे पहले आपको लेना है दो चमश मेथी धाना मेथी धाना आपको किसी भी परचून की दुकान पर easily मिल जाएगा मेथी धाने के दो चमश आपको किसी भी बरतन में भीगो कर रखना है और उसमें डालना है आपने एक गिलास पानी इसको आप दो दिन के लिए भीगो कर रख दीजे अब आप देख सकते हैं दो दिन बाद मेथी धाना मेंने भीगोया था यह बिल्कुल पीले रंका हो चुका है इसका पानी और जो इसका पानी है अगर जब इसमें अब हाथ लगाएंगे तो बिल्कुल यह चिपचिपास आपको फील होगा अपने हाथों में तो यानि जितना भी उसका असर था जितना भी benefit था मेती दाने का वो सारा इस पानी में आ चुका है अब हम क्या करेंगे एक stainer की help से यानि छनी की मदद से मैं इसको एक अलग बाउल में छान लूँगी इसका पानी अलग कर लूँगी अब जो मेती दाना बज गया है आपको उसको भी नहीं फेकना उसको संभाल के रखना है उसको मैं आगे बताऊंगी क्या करना है पहले हम इससे त्यार करेंगे अपना बालों का toner toner आपने face का तो सुना होगा लेकिन बालों का बहुत जादा important है जो आपके premature बाल जो सफेध हो रहे है न वो भी आपके काले होने शुरू हो जाएंगे अगर आप इसका इस्तमाल करेंगे मतलब बालों के लिए मेथी दाना राम बान नुस्खे की तरह काम करता है इसमें हम add करेंगे अब एक चममच अलोविरा जल अगर आपके पास fresh है, plant वाला तो आप वो यूज़ करें मेरे पास नहीं है, इसलिए मैं market वाला इस्तमाल कर रही हूँ उसके बाद हम इसमें add करेंगे एक चममच केस्टर ओल केस्टर ओल क्या करता है, आपके बालों को बिलकुल लंबा घना बनाता है आपके बाल जहां से जढ़ चुके हैं, वहाँ पर भी आपके बाल उगाता है आपके बालों में नहीं जान और शाइन ले आता है और साथ में हम इसमें add करेंगे एक चममच coconut oil coconut oil भी आप अपनी पसंद का कोई भी ले सकते हैं coconut oil भी मारे बालों को लंबा और शाइनी बनाता है तो इनको अच्छे से mix करना है mix करने के बाद अब आप क्या करेंगे? इसको एक spray bottle में transfer कर लेंगे आप देख सकते हैं मैंने इसको spray bottle में डाल दिया है अब मैं इसको अपने पूरे scalp में और बालों की length में अच्छे से spray कर लूँगी spray करने के बाद आपने 10 से 15 मिनट के लिए अपने बालों में massage करनी है massage के एक घंटे बाद ही आपको अपने बालों को shampoo या conditioner से धोना है इस बात का ध्यान रखे हैं कि आप एक घंटे के लिए अपने बालों में जरूर इसको रखें और इसको पूरी रात के लिए अपने बालों में छोड़ सकते हैं आपके जो बालों में एकदम से अलग सा ही shine आ जाएगा अब बात कर लेते हैं अपनी second remedy के बारे में जो हमारा मेथी दाना बच किया था उस मेथी दाने को अब मैं mixy में डाल दूँगी साथ में add करूँगी आधा कब पानी आधा कप पाई डाल कर मैं इसको smooth paste बना लूँगी अगर अभी भी आपको paste गाड़ा लग रहा है तो थोड़ा सा पानी आप इसमें और add कर सकते हैं आपको बिल्कुल पतला पतला paste बनाना है आप देख सकते हैं बिल्कुल इस तरीके से paste की consistency होनी चाहिए जैसे ये पतला हो चुका है अब इस paste में हम क्या add करेंगे इस paste में हम add करेंगे दो चमच olive oil olive oil क्या करता है आपके बालों को naturally nourish करता है आपके बालों में नई जान लेकर आता है नई shine लेकर आता है तो हम इसमें add करेंगे वो आप चाहें तो इसमें दई और egg भी add कर सकते हैं इसको अच्छे से mix करेंगे और अपने पूरे scalp में और बालों की length में लगा लेंगे अब आप देख सकते हैं एक घंटा हो चुका है अब मैं इसको wash कर लूँगी तो आपको wash करने के बाग अपने बालों में खुद before and after का result खुद बाख खुद दिख जाएगा मुझे भी दिखाने के ज़रत नहीं है आप पहले खुद इसको try करें और उसके बाद खुद result अपना experience मुझे जरूर शेयर करें तो ऐसे कुछ नया और भैतर हमेशा आपके लिल आती रहूंगी आपकी जिंदकी को और खुशनमा बनाती रहूंगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाई, टेक केर, स्टे हल्दी, लव यू अल